हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरा नाम है सुनील और आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 6 इंच प्लेट और 6 इंच का दोना एक के जी माल में कितना पीस निकलता है, 80 GSM में कितना निकलता है, 100 में कितना निकलता है और 120 में कितना निकलता है। ये तीनों GSM पे आज हम बात करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें तो आपको समझ में आएगा कि कितना कितना किस में निकलता है। तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी इस तरह का वीडियो अपलोड करें वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, Paper plate में अभी ये तीन GSM जो है वो ज़्यादा चल रहा है, अस्सी, सौ, एक सौ बीस। तो अस्सी, सौ, एक सौ बीस पिछला वीडियो में हम बताए थे कि साढ़े चार और चार इंच का क्या निकलता है, उसमें हम आपको अस्सी और सौ का बताए थे क्योंकि वो गोलगप्पा का बात, बात किए थे। तो गोलगप्पा कोई एक सौ बीस GSM यूज नहीं करता है, हद से ज़्यादा सौ या अस्सी पे यूज करता है। अगर वो वीडियो आपको देखना है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखें तो वो नोटिफिकेशन आपको चला गया होगा। अगर नहीं गया होगा तो इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, आप उस पर जा कर के वो वीडियो देख सकते हैं और आई बटन में भी ये वीडियो आपको मिल जाएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो टॉपिक है वो 80 GSM, 100 GSM, 120 GSM, 6 इंच दोनों 6 इंच प्लेट का है कि एक Kg माल में कितना निकलता है। तो दोस्तों, अगर यदि आप 80 GSM का माल काट रहे हैं और सिल्वर हो या साल पत्ता हो, कोई सा भी हो, दोनों में सेम पीस निकलता है। तो अगर 80 GSM का काट रहे हैं 6 इंच में तो वो आपको साढ़े चार सौ पीस से पौने पाँच सौ यानी कि चार सौ पचास से चार सौ पचहत्तर पीस के आसपास आपको ये निकल जाएगा एक Kg माल में। ये रेट निकालने में बहुत आसानी होता है। अगर यदि आपको ये पता चल जाए कि एक Kg माल में कितना निकलता है तो रेट निकालने में आसानी होता है। उसके बाद थोड़ा सा फ़ायदा ये भी होता है कि आप अपने काम को अगर आप करते हो तो ये पीस पता है, तो अगर आपको माल में कोई गड़बड़ होता है तो आप पीस से भी आप उसको देख सकते हैं कि मेरा इतना Kg माल था तो हमें इतना पीस निकलना चाहिए। तो ये अस्सी का हम बता दिए कि साढ़े चार सौ से पौने पाँच सौ के बीच निकलेगा। अब अगर सौ GSM की अगर आप काटते हैं माल तो सौ GSM वाला आपका जो निकलता है वो पौने चार सौ से चार सौ के बीच निकलता है। लगभग चार सौ पीस तो एक Kg माल में निकल ही जाता है। दस पाँच पीस के ऊपर नीचे होता है, वो आपको थोड़ा सा उन्नीस बीस देखना पड़ता है, वो हो जाता है। तो ये सौ GSM में आपको चार सौ पीस निकलता है। और एक सौ बीस GSM का भी छः इंच वाले बहुत लोग यूज करते हैं। तो एक सौ बीस GSM में भी अगर आप बनाते हैं तो एक सौ बीस GSM में आपको छः इंच दोना हो या प्लेट हो, दोनों का सेम क्वांटिटी निकलेगा। और इसका जो है काउंटिंग की बात की जाए तो एक Kg माल में ये आपको निकलेगा साढ़े तीन सौ से सवा तीन सौ से साढ़े तीन सौ के बीच, क्योंकि एक सौ बीस GSM में जितना आप एक सौ बीस GSM या एक सौ चालीस GSM लेंगे उतना पीस कम निकलेगा और जितना आपका GSM कम होगा उतना आपका माल ज़्यादा निकलेगा। तो ये ध्यान रहे कि GSM अगर बढ़ता है तो माल घटेगा और GSM घटता है तो पीस बढ़ेगा। तो जब भी आप निकालें तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखें। तो 120 GSM में आपको सवा तीन सौ से साढ़े तीन सौ के बीच निकलेगा। तो उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों का मतलब का रहा होगा और इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। तो अगर इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि आप लोग का लाइक की वजह से ही आप लोग का इंप्रेशन जो आता है उसी वजह से हम आप लोग को वीडियो बना के देते हैं। तो जब तक आप लोग हमारा हौसला नहीं बढ़ाएंगे तो कैसे हम आप लोग को वीडियो बना के देंगे। अगर आप लाइक करते हो तो हमें लगता है कि चलिए हमारा वीडियो लोगों तक पसंद आ रहा है, इसलिए हम वीडियो बनाते हैं।
तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।